दोस्तों, इस वीडियो में हम phonepe की मदद से flight की टिकट को बुक करना सीखेंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो इस टाइप का होम पेज कुछ आपके सामने खुल जाता है। थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको ट्रैवल बुकिंग्स flight का ऑप्शन दिखाई पड़ता है। अभी ये वीडियो मैं मार्च 2023 में बना रहा हूँ, लेकिन इन फ्यूचर अगर phonepe अपडेट होता है और ये ऑप्शन आपको इधर उधर दाएं बाएं देखने के लिए मिल सकता है, तो आपको ये ऑप्शन ट्रैवल बुकिंग flight वाला ऑप्शन ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे flight वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है। अभी आप एक नए पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। तो यहाँ पे आप इस पेज पे, नए पेज पे रिडायरेक्ट भी हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपने फ्रॉम डाल लेना है, फ्रॉम की कहाँ से आपको बैठना है, और यहाँ पे आपने वो जगह सेलेक्ट कर लेनी है जो कि आपकी डेस्टिनेशन है, जो जहाँ जिस जगह आपने जाना है। यहाँ पे फ्रॉम में, जैसे यहाँ पे मैं फ्रॉम वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे सर्च करने के लिए मिल जाता है। जैसे मैं बेंगलुरु से अगर बैठना चाहता हूँ तो यहाँ पे बेंगलुरु अगर लिखता हूँ मैं तो बी ई एन जैसे ही लिखता हूँ तो यहाँ पे बी ई एन से रिलेटेड सारे रिजल्ट यहाँ पे शो होने लग जाते हैं। इसमें बेंगलुरु भी दिखाई पड़ रहा है, तो यहाँ पे बेंगलुरु में इसमें क्लिक कर रहा हूँ, सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे टू वाले में आपको इसी तरह से आपकी डेस्टिनेशन सर्च कर लेनी है। यहाँ पे जैसे मैं न्यू दिल्ली इसमें डालना चाहता हूँ तो न्यू जैसे ही लिखता हूँ तो न्यू दिल्ली से रिलेटेड सारे डेस्टिनेशन इसमें आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें न्यू दिल्ली सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिपार्चर डेट कि कौन सी डेट को आपने इसमें ट्रैवल करना है। तो यहाँ पे मैं अभी इसमें क्लिक करके अपनी डिपार्चर डेट इसमें सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पे अप्रैल वाले महीने में हूँ तो यहाँ पे इसमें रेट भी दिया हुआ है कि एक तारीख को इसका इतना रेट है flight का, ये चीपेस्ट रेट उस दिन का दिया हुआ होता है। तो यहाँ पे एक तारीख को इतना रेट है, दो तारीख को सभी डेट में इसमें रेट भी साथ में दिया हुआ है। यहाँ पे मई वाला अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे भी मई वाला भी दिया हुआ है, जून वाला भी यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे कोई भी डेट में अभी आपको दिखाने के लिए एक सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं अभी दो जून जैसे यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद मुझे क्या करना है, डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप आर्म्ड फोर्सेज से हैं तो यहाँ पे आपने आर्म्ड फोर्सेज सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन अगर आप इनमें से कुछ भी नहीं है, अलग-अलग ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई पड़ते हैं, अगर इनमें से आप कुछ भी नहीं है तो डायरेक्ट आपको सर्च flight वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं उस तारीख की दो जून की सभी फ्लाइटें यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे फेयर के हिसाब से दिखा रहा है। सबसे चीपेस्ट वाली flight यहाँ पे सबसे ऊपर दिखा रहा है, उससे नीचे को सब ये महंगी महंगी फ़्लाइट्स यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे आप इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं कि किस हिसाब से आपको इसमें फ़्लाइट्स देखनी है। जैसे हमने यहाँ पे प्राइस के हिसाब से इसमें सॉर्ट कर रखा है कि सबसे पहले यहाँ पे हमें चीपेस्ट flight देखनी है। यहाँ पे आप ड्यूरेशन या अराइवल या डिपार्चर के हिसाब से भी देख सकते हैं। जैसे हम डिपार्चर टाइम के हिसाब से अर्लीस्ट फर्स्ट अगर इसमें सेलेक्ट करते हैं और अप्लाई इसमें कर देते हैं तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं दो जून को रात को बारह बज के पचास मिनट पे सबसे पहली flight यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। इसके बाद साढ़े तीन बजे इस तरह से इसमें आप सॉर्ट भी कर सकते हैं। जस्ट मैं आपको अभी एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ, तो नॉर्मली अभी मैं इसमें चीपेस्ट flight लेने वाला हूँ। इसके बाद प्राइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके मैंने अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो हमारी सबसे चीपेस्ट flight अभी पाँच हज़ार छिहत्तर की होने वाली है, जो कि बेंगलुरु से दिल्ली की ओर चलेगी। तो इसे बुक करने के लिए इसमें आपने क्लिक कर देना है। अभी ये आपकी flight इन्फॉर्मेशन फैच कर रहा है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं ये आपकी flight की डिटेल है। बेंगलुरु से सात बजकर पैंतालीस मिनट पे ये चलने वाली है, चार घंटे का टाइम ले रही है और न्यू दिल्ली ये बारह बज के पाँच मिनट पे पहुँच रही है। इससे अगर थोड़ा सा नीचे की तरफ आप स्क्रॉल अगर करते हैं तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं ये कुछ कैंसिलेशन रिफंड पॉलिसीज इसमें दी हुई हैं। यहाँ पे अगर आप अभी इसे कैंसिल करते हैं flight होने के बाद तो आपकी पेनल्टी तीन हज़ार तीन सौ के आसपास पड़ेगी। अगर दो जून तक आप इसे कैंसिल करते हैं तो आपकी पेनल्टी पाँच हज़ार के आसपास पड़ सकती है। तो यहाँ पे कुछ डिटेल्स इसमें दी हुई है। थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं और आपके पास अगर कोई प्रोमो कोड है या कोई कूपन है जिससे कि थोड़ी कंसेशन flight में मिल जाए तो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अगर नहीं है तो इसे आप रहने दीजिएगा। तो यहाँ पे अभी ट्रैवलर डिटेल आपने डाल लेनी है। यहाँ पे सबसे पहले इसमें जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने अपना फर्स्ट एंड मिडिल नेम यहाँ पे डाल लेना है। इसके बाद लास्ट नेम यहाँ पे डाल देना है। नाम डालने के बाद नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। आपको अपनी ईमेल आईडी सही सही डालनी पड़ेगी। इसी ईमेल आईडी पे आपकी जो flight की टिकट है वो भेजी जाएगी। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर डालने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपको अपना ट्रैवल इंश्योरेंस करवाना है तो एक सौ निन्यानवे रुपये का ये पड़ने वाला है। अगर आप करना चाहते हैं तो एक सौ निन्यानवे रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पे नो वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो अभी हमारे हम यहाँ पे ट्रैवल इंश्योरेंस भी नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका फाइनल अमाउंट पाँच हज़ार छिहत्तर रुपया होने वाला है। इसके बाद आपने सीधे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं हमारी पूरी डिटेल्स यहाँ पे शो हो रही है, हमारा नाम यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे आपने कंफर्म वाले ऑप्शन पे इसके बाद क्लिक कर देना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपके लिए ये सीट सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पे ऑलरेडी इसने एक सीट आपके लिए सेलेक्ट कर ली है। अगर आप चाहते हैं कि ठीक है इसके हिसाब से ये सीट सेलेक्ट करें तो यस प्लीज़ कर देना है। लेकिन अगर आप चाहते हैं इसमें अपने हिसाब से सीट सेलेक्ट करना तो नो let me choose वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने कोई भी यहाँ पे सीट सेलेक्ट कर लेनी है। अभी आप देख सकते हैं हमने ये सीट यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं, जो आपने सीट सेलेक्ट की है इसके ये आपसे कुछ पैसे यहाँ पे ले रहा है। जैसे आपने ये सीट सेलेक्ट की, इसके लिए आपसे ये तीन सौ पचास रुपये।
पे मांग रहा है। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर यहाँ पे इस टाइप की ये जो कलरफुल वाली सीट है अगर ये आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे ये कोई भी फेयर आपसे नहीं लेगा। यहाँ पे जीरो फेयर इन सीटों को सेलेक्ट करने का है, लेकिन ये विंडो टाइप की सीट जो है इन्हें सेलेक्ट करने के लिए आपसे ये कुछ चार्जेस लेने वाला है। तो अपने अकॉर्डिंग आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अभी आपसे ये मील की डिटेल पूछ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि अपनी जर्नी में आपको कुछ खाना वाना चाहिए तो आप यहाँ पे मील भी इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग प्राइस इसमें दिए हुए हैं, अदरवाइज़ आपको सीधे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, अभी आपसे ये कुछ और चीज़ ऐड करने के लिए भी बोल रहा है। यहाँ पे टैक्सी के लिए आपसे ये बोल रहा है। यहाँ पे बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे आपको ये टैक्सी के लिए छोड़ने के लिए बोल रहा है, जिसमें ये छः सौ इकहत्तर रुपया लेना चाहता है। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हैं टैक्सी यहीं से लेना तो यहाँ पे टिक कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको कुछ नहीं करना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और सीधा नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं, एक बार रिव्यू करने के लिए ये बोल रहा है। यहाँ पे आपने कंटिन्यू एनीवे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपसे सीधे ये पेमेंट करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे पेमेंट करना चाहते हैं आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी बैंक अकाउंट से आप इसमें पेमेंट करना चाहते हैं। इसमें बैंक अकाउंट सेलेक्ट करके आपने पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने अपनी यूपीआई आईडी इसमें डाल लेनी है। यूपीआई आईडी डालने के बाद इसमें आपका पेमेंट होने के बाद ये टिकट आपकी बुक हो जाएगी और जो आपकी टिकट है वो सीधा आपके ईमेल एड्रेस पे भेज दी जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आप phonepe की मदद से कोई भी flight की टिकट बुक कर सकते हैं। धन्यवाद।